अब हम देखते हैं कि SURFACE TENSION का मान किन-किन कारकों पर निर्भर करता है। सबसे पहले मिलाई गई अशुद्धियों पर। यदि हम कोई शुद्ध द्रव देखते हैं तो उसका एक अपना SURFACE TENSION होगा। यदि हम उसमें कुछ अशुद्धियां मिला देते हैं तो अशुद्धि की विलेयता के आधार पर, मतलब ये अशुद्धियां उस द्रव के अंदर कितना डिसॉल्व हो पाती हैं, उसके आधार पर इसके SURFACE TENSION के मान में भी परिवर्तन हो जाता है। यदि अशुद्धियों की विलेयता अधिक है, मतलब वो अच्छे से डिसॉल्व हो जा रहे हैं, तो उस समय SURFACE TENSION का मान बढ़ जाता है। जैसे कि शुद्ध जल में यदि हम नमक या शक्कर मिला देते हैं तो यहाँ पर शुद्ध जल का SURFACE TENSION बढ़ जाता है। शुद्ध जल का SURFACE TENSION 7.27 into ten to the power minus two newton प्रति मीटर होता है। लेकिन यदि उसमें नमक मिला दिया जाए, हम जानते हैं नमक पानी में अच्छी तरह से घुल जाता है, तो उस समय इसका SURFACE TENSION बढ़ जाता है और ये 8.4 into ten to the power minus two newton प्रति मीटर हो जाता है। पर यदि हम ऐसी अशुद्धि मिलाते हैं जिसकी विलेयता कम हो, जैसे कि हम पानी में साबुन पानी मिला दे रहे हैं, यानी साबुन घोल दे रहे हैं, या डिटर्जेंट या डेटॉल, फिनाइल या मिट्टी तेल या कोई तेल, ऐसी अशुद्धि का मिलावट कर रहे हैं जिसकी विलेयता कम हो, तो उस कंडीशन में इस द्रव का यानी कि जल का SURFACE TENSION घट जाता है। या हम जल की बात कर रहे हैं, पर हम किसी भी द्रव की बात करें और उसमें ऐसे अशुद्धियां मिलाई जाएं जिसकी विलेयता कम हो, तो इसका पृष्ठ तनाव घट जाता है। अब अगला कारण है कंटेमिनेशन यानी कि संदूषण। बच्चों, प्रदूषण तो आपने सुना है, अब ये संदूषण क्या होता है? एक्चुअली प्रदूषण में हम देखते हैं कि जो वांछनीय गैस के साथ या वांछनीय पदार्थों के साथ अवांछनीय पदार्थ मिक्स हो जाते हैं तो उसको हम प्रदूषण कहते हैं। लेकिन संदूषण में ये मिक्स नहीं होते, बल्कि एक परत या एक सतह बना लेते हैं। जैसे कि शुद्ध जल में यदि धूल के कण हो तो ये कण उसकी स्वतंत्र सतह पर ही चिपके रहते हैं। तो इस प्रकार, अ, ये जो धूल के कण इस स्वतंत्र पृष्ठ पर फैले हुए हैं तो इसे हम कहते हैं संदूषण। यदि हम धूल के कण को उसमें घोल देते हैं, मतलब मिट्टी मिला देते हैं, तो वो प्रदूषण होगा। लेकिन अगर उसके सतह पर धूल के बारीक से कण उसके ऊपर एक लेयर बनाए हुए हैं तो इसे हम कॉन्टेमिनेशन या संदूषण कहते हैं। संदूषण के कारण किसी भी द्रव का पृष्ठ तनाव घट जाता है। मान लीजिए हम जल की सतह पर धूल के कण डाल देते हैं या कोई चिकनाई पदार्थ जैसे ग्रीस, तेल, तो ये इस जल के पृष्ठ तनाव के मान को कम कर देते हैं। अब अगला कारक है कि इस द्रव के साथ जो माध्यम संपर्क में है उस माध्यम के आधार पर भी इस द्रव का पृष्ठ तनाव अलग-अलग होता है। मान लीजिए हम जल की बात करते हैं, जल किसी बर्तन में रखा गया है तो उसका जो स्वतंत्र पृष्ठ है वो हमेशा वायु के संपर्क में रहेगा, मतलब यहाँ पर माध्यम वायु है और इस कंडीशन में जल का पृष्ठ तनाव होता है 7.27 point two seven into ten to the power minus two newton प्रति मीटर। लेकिन यदि जल के संपर्क में मान लीजिए जल वाष्प ही है, मतलब यहाँ पर गैस हो गया, उस कंडीशन में अब यहाँ पर माध्यम जो संपर्क में था वो चेंज हो गया, तो ऐसी स्थिति में जल का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और ये 7.0 point zero into ten to the power minus two newton प्रति मीटर होता है। और ऐसे ही हम सभी द्रवों के लिए देखें कि जिस द्रव की बात कर रहे हैं उसका स्वतंत्र पृष्ठ किस माध्यम के संपर्क में है और माध्यम बदल देंगे तो उस द्रव के पृष्ठ तनाव में भी परिवर्तन हो जाएगा। यहाँ वायु से यदि हम वाष्प की ओर आए तो जल के पृष्ठ तनाव में कमी आई। ऐसे ही हम किसी और माध्यम की बात करें तो हो सकता है कि पृष्ठ तनाव बढ़ भी जाए। तो ये डिपेंड करता है कि संपर्क में हम कौन सा माध्यम ले रहे हैं और कौन सा द्रव ले रहे हैं, उसके आधार पे ही द्रव का पृष्ठ तनाव में परिवर्तन होगा। अब अगला कारक देखते हैं ताप, कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है और ताप बढ़ाने पर किसी भी द्रव का पृष्ठ तनाव हमेशा घटता ही है और ताप के साथ द्रव का किस प्रकार संबंध है वो इस समीकरण द्वारा दर्शाया जाता है। यहाँ पर हम लिखे हैं टी थीटा, जहाँ टी पृष्ठ तनाव है और थीटा ताप है। मान लीजिए हमने थीटा ताप पर पृष्ठ तनाव को ज्ञात करना है तो हम यहाँ पे टी थीटा लिखेंगे बराबर के ब्रैकेट के अंदर theta C minus theta minus D. अब ये थीटा तो ताप है, अब ये थीटा सी क्या है? थीटा सी क्रांतिक ताप है। क्रांतिक ताप ऐसा ताप होता है जहां पर किसी भी द्रव का पृष्ठ तनाव शून्य हो जाता है और इसे हम क्रिटिकल टेम्परेचर कहते हैं और इसीलिए हम इसे थीटा सी से दर्शाते हैं। अब ये के ये एक नियतांक होता है और ये डी ये भी एक नियतांक है जो द्रव की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो इस प्रकार हम देखें कि जब हम ताप को बढ़ाते हैं तो किसी भी द्रव का पृष्ठ तनाव घटता है। एक्चुअली ताप बढ़ाने से पृष्ठ तनाव क्यों घटता है? क्योंकि द्रव आपस में एक दूसरे से सहसंजक बल से जुड़े हुए हैं, इनके अणुओं के बीच में आकर्षण बल कार्य कर रहा है। जैसे ही हम ताप दे रहे हैं यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा द्रव को दे रहे हैं तो इसके जो अणु होंगे वो इस ऊर्जा को प्राप्त करके गतिशील हो जाएंगे और या तो गति करने लगेंगे या तो अपनी जगह पे कंपन करने लगेंगे। और जब ये एक दूसरे से दूर जाएँगे, इसका मतलब सहसंजक बल का मान कम हो जाएगा और इसीलिए पृष्ठ तनाव भी घट जाता है। इससे हम ये भी निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जिन द्रवों में सहसंजक बल का मान अधिक होता है, उनका पृष्ठ तनाव भी अधिक होता है, और जिन द्रव में सहसंजक बल का मान कम होता है, उसमें पृष्ठ तनाव भी कम होता है। अब हम अगला कारक देखते हैं, द्रव के विद्युतीकरण करने पर। किसी भी द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ का यदि विद्युतीकरण किया जाता है, इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाता है, तो उसका भी पृष्ठ तनाव घट जाता है। और अभी जो हमने पृष्ठ तनाव को प्रभावित करने वाले कारक देखे, उसके आधार पर हम कुछ एग्जाम्पल्स की चर्चा करते हैं। सबसे पहले वाला वही एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें मैंने आपको बताया था कि हम एक ब्लॉटिंग पेपर लेंगे और उस पर सुई रखेंगे, और जब इसे द्रव पर रखा जाता है तो ब्लॉटिंग पेपर डूब जाता है, सिंक हो जाता है, जबकि सुई तैरने लगती है। तो सुई किस प्रकार तैरती होगी, आइए इसे एक चित्र द्वारा समझते हैं। मान लीजिए हमने एक सुई लिया, सुई ऐसे बेलनाकार होती है, यदि उसका क्रॉस सेक्शन एरिया देखें तो वो गोलाकार होता है, और जब इसे पानी में रखा जाएगा तो ये अपना जगह बनाने के लिए अपनी ही आकृति से ही जल को विस्थापित करेगा। मतलब यहाँ पर हम देखें तो जल का आकार भी कुछ इस प्रकार हो जाएगा। अब इसकी ऊपरी सतह में हम देख रहे हैं तो इस सतह में वृद्धि हो गई, इसका क्षेत्रफल बढ़ गया। अब क्षेत्रफल बढ़ गया पृष्ठ तनाव के कारण, हम जानते हैं कि वह अपने क्षेत्रफल को कम करने का प्रयास करेगा, मतलब यहाँ पर SURFACE TENSION काम करेगा। और SURFACE TENSION है क्या? एक बल है जो पृष्ठ पर स्पर्श रेखीय रूप से कार्य करता है। तो यहाँ पर स्पर्श रेखीय रूप से बल कार्य करेगा। इसको यदि चित्र अनुसार समझें, इस सतह पर देखें तो यहाँ पर स्पर्श रेखीय रूप से ये SURFACE TENSION, ये तनाव बल इस दिशा में कार्य करेगा, और उस सरफेस पे देखें तो इस दिशा में कार्य करेगा। ये दोनों ऐसा महसूस हो रहा है कि इस सुई को पकड़कर खींच रहे हैं या उठाकर रखे हुए हैं, और इस प्रकार इस SURFACE TENSION के कारण, इस बल के कारण ही यह सुई पानी के ऊपर तैर सकेगी। और ऐसे ही बच्चों, कुछ कीड़ों को भी आपने पानी की सतह पर चलते देखा होगा, तैरते देखा होगा। वहां पर भी कारण पृष्ठ तनाव ही होता है। जब ये कीड़े अपने पैर से पानी को दबाते हैं तो उसकी स्वतंत्र पृष्ठ अंदर की ओर दबती है इनके पैर के आकृति के आधार पर, और उसी कारण ही यहाँ पर क्षेत्रफल बढ़ जाता है और पृष्ठ तनाव के कारण ये क्षेत्रफल कम होने का प्रयास करेगा, जिसके कारण यहाँ पर यह तनाव बल कार्य करेगा और तनाव बल की दिशा कुछ इस प्रकार होगी, यानी कि ऊपर की ओर होगी, जो कीड़े को इस पानी की सतह पर, इसकी स्वतंत्र पृष्ठ पर चलने के लिए मदद करती है। चलिए पृष्ठ तनाव से जुड़ा हुआ एक और उदाहरण देखते हैं। यदि हम एक कंटेनर में पानी लेते हैं और उसमें एक कपूर का टुकड़ा डाल देते हैं। बच्चों, जो देसी कपूर होता है वो अनियमित आकृति का होता है। इसका एक टुकड़ा यदि हम जल में डाल देते हैं, बताइए क्या होगा? आप सोच रहे होंगे कपूर भारी है, उसकी डेंसिटी अधिक है, तो वो पानी में डूब जाएगा। पर आप इस एक्टिविटी को अपने घर में जरूर करके देखिएगा, ये कपूर का टुकड़ा पानी में डूबता नहीं है, बल्कि इधर-उधर नाचने लगता है। अब बताइए ये इधर-उधर क्यों नाचता होगा? अगर डूब नहीं रहा है तो एक ही स्थिति पर उसे रहना चाहिए, उस द्रव के ऊपर उसे स्थिर रहना चाहिए, लेकिन ये इधर-उधर नाचता रहता है। ऐसा क्यों होता होगा? क्योंकि जल के संपर्क में जब कपूर आता है तो ये घुलने लगता है और इसकी घुलनशीलता कम होती है, मतलब ये अच्छे से मिक्स नहीं होता बल्कि सतह पर फैलने लगता है और इसीलिए ये SURFACE TENSION के मान को घटा देता है। अब ये कपूर अनियमित आकृति का है, मतलब किसी जगह पर ये ज्यादा घुलेगा और किसी जगह पर कम घुलेगा। तो जिस जगह पर इस ज्यादा घुला है वहां पर इसने पानी के पृष्ठ तनाव को कम कर दिया है। तो इसके दो अलग-अलग जगहों पर देखें तो एक जगह पानी का तनाव अधिक है और एक जगह पानी का तनाव कम है। तो ये कपूर जिस जगह पर पानी का तनाव अधिक होगा उस तनाव बल के कारण उसी दिशा में चलने का प्रयास करेगा। फिर इसी दौरान यदि किसी दूसरे एरिया में वो फिर पानी के संपर्क में आ रहा है और वहां पर कपूर फिर घुलना शुरू कर दे रहा है, तो उस कंडीशन में फिर उस जगह पर पानी का तनाव कम हो जाएगा, फिर किसी अन्य जगह पर पानी का तनाव अधिक होगा। तो इस प्रकार जिधर भी पानी का तनाव अधिक होगा ये उसी दिशा में गति करने लगेगा और हम देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि कपूर नाच रहा है पानी के ऊपर। तो ऐसा नाचता हुआ कपूर आप अपने घर में भी देखिए, पानी का एक कटोरा लीजिए और उसमें कपूर डालिए। और हाँ, जब भी ये एक्टिविटी करें तो अपने घर के चार लोगों को भी दिखाएं, अपने दोस्तों को भी दिखाएं और इसके पीछे छुपे हुए पृष्ठ तनाव वाले विज्ञान की चर्चा जरूर करें। अब पृष्ठ तनाव का अगला उदाहरण देखते हैं। लेड एक एलिमेंट है जिसे हम सीसा कहते हैं। इसके छोटे-छोटे बॉल बनाने के लिए पृष्ठ तनाव के गुण का उपयोग किया जाता है। हम सीसा को पिघला देते हैं और पिघला के इसे ऊपर से गिराते हैं।
और जब ये ऊपर से गिरता है तो ये पृष्ठ तनाव के कारण छोटे-छोटे गोलों के रूप में कन्वर्ट हो जाता है और इसे हम पानी की सतह पर गिराते हैं। पानी का तापमान कम होता है, ये ठंडा होता है, इसलिए गर्म सीसा जब ऊपर से गिरता है तो वो छोटे गोलों में पृष्ठ तनाव के कारण कन्वर्ट हो जाता है और जैसे ही ये पानी से कांटेक्ट में आता है तो ठंडा होते ही ये एक रेगुलर शेप को ग्रहण कर लेता है। और इस प्रकार लेड के छोटी-छोटी गोलियां बनाने के लिए, छोटे-छोटे छर्रे बनाने के लिए हम पृष्ठ तनाव के गुण का उपयोग करते हैं। ऐसे ही एक और एलिमेंट के बारे में हमने चर्चा की थी, मर्क्यूरी यानी कि पारा। हमने देखा था कि पारा कांच की प्लेट पर एक गोल मोती जैसा आकार बना लेता है और इधर-उधर ये भी कांच की प्लेट में डोलता रहता है। यदि हम देखें तो एक छोटी बूंद होगी पारे की तो वो गोल होगी, लेकिन जब हम पारे की एक बड़ी बूंद लेते हैं तो वो चपटी रहती है। अब सोचिए, एक छोटी बूंद गोल है और बड़ी बूंद चपटी, पृष्ठ तनाव तो दोनों में ही काम कर रहा है, फिर एक बूंद छोटी बूंद गोल है और बड़ी बूंद चपटी क्यों है? एक्चुअली इस पारे पर दो बल कार्य कर रहे हैं, एक उसका पृष्ठ तनाव और दूसरा गुरुत्वाकर्षण बल। यदि हम पृथ्वी पर हैं तो हम हमेशा गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में ही रहेंगे और गुरुत्वाकर्षण के कारण ही किसी भी वस्तु का भार होता है। यदि हम छोटे पारे की बूंद लें तो इसके भार को हम नगण्य मानते हैं और इसीलिए वहां पर पृष्ठ तनाव का मान अधिक होता है, या फिर हम यूं कहें कि इस छोटे पारे की बूंद का भार नगण्य हो जाता है और केवल वहां पर पृष्ठ तनाव कार्य करता है, जिसके कारण वो अपने स्वतंत्र पृष्ठ के क्षेत्रफल को न्यूनतम करने का प्रयास करता है और एक गोलाकार रूप ले लेता है। लेकिन जब हम बड़े बूंद की बात करें तो वहां पर इस पारे के भार को नगण्य नहीं किया जा सकता, इसे हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते और इसका भार अस्तित्व में आता है और इसी के कारण पारे की बूंद चपटी हो जाती है। इस पारे में एक ऐसा बिंदु होगा जहां पर इसके पूरे भार को हम केंद्रित मानते हैं और इसे हम गुरुत्वीय केंद्र कहते हैं, यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं, जहां पर इसका पूरा वेट कॉन्सेंट्रेट है, ऐसा माना जाता है। अब भार के इफेक्ट के कारण ये गुरुत्वीय केंद्र नीचे आने का प्रयास करता है और इसीलिए पारे की बूंद बड़ी वाली चपटी हो जाती है। बच्चों, आप किसी फव्वारे के बगल में बैठे हैं, आपको कैसा अनुभव होता है? यदि हम गर्मी के दिनों में किसी पार्क में टहलने जाते हैं और हम फव्वारे के बगल में बैठते हैं तो हमें ठंडक महसूस होती है।
ये फव्वारे के बगल में बैठने से हमें ठंडक क्यों महसूस होती है? क्योंकि हम देखें तो फव्वारे से जो पानी बाहर निकल रहा है, कुछ दूर तक ये पानी छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के रूप में रहता है। दूसरे शब्दों में हम यूँ कहें कि पानी फुहार बन जाता है और सिर्फ फुहार के कारण ही हमको ठंडक महसूस होती है। जब पानी छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स के रूप में बढ़ता है, उस समय इसका क्षेत्रफल बढ़ जाता है, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे ड्रॉपलेट्स का निर्माण होगा तो ऐसे ही बहुत सारे गोलाकार पृष्ठ बनेंगे, यानी कि क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। उस कंडीशन में जो पानी के अंदर के अणु हैं वो इस पृष्ठ पर आने का प्रयास करेंगे और जब ये अंदर से इस पृष्ठ पर आने का प्रयास करते हैं तो यहाँ ससंजक बल के विरुद्ध कार्य होता है और यह कार्य इस जल की आंतरिक ऊर्जा का कंजम्पशन के कारण होता है और आंतरिक ऊर्जा कंज्यूम होती है, इसका मतलब उस फुहार का वाटर ड्रॉपलेट्स का ताप गिर जाता है और इसीलिए जहां पर भी हमको छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स मिलते हैं वहां हम महसूस करें तो हमें ठंडक लगती है। ऐसे ही एक और उदाहरण देखते हैं। मान लीजिए आपके पास दो प्लेट है, इन दोनों प्लेट के बीच में यदि हम कोई तरल डाल देते हैं, द्रव डाल देते हैं, तो इन दोनों प्लेटों को आपस में स्लाइड करना आसान हो जाता है, लेकिन इन दोनों प्लेट को एक दूसरे से अलग करना मुश्किल लगता है। ये एक दूसरे से ऐसा महसूस होता है कि चिपक गए हैं, अलग नहीं होते। तो ऐसा क्या होता है कि इनको एक दूसरे पर चलाना तो आसान होता है, लेकिन एक दूसरे से अलग करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जिस द्रव का हमने इस्तेमाल किया है दोनों प्लेटों के बीच में, वो दोनों प्लेटों के बीच में लुब्रिकेंट जैसे काम कर रहा है, स्नेहक जैसे। जैसे हम दो मशीनों के पुर्जों को घिसने के लिए कोई ऑयल डाल देते हैं, ग्रीसिंग कर देते हैं ताकि वो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड हो तो वो आपस में टकराए ना। वैसे यहाँ पर भी ये द्रव भी स्नेहक की तरह ही कार्य कर रहा है, लेकिन ये दोनों प्लेटों के बीच में एक पतली सी फिल्म बना लिया है और हम जानते हैं कि फिल्म की स्वतंत्र सतह पर SURFACE TENSION कार्य करता है और इसी SURFACE TENSION के कारण इन दोनों प्लेटों के बीच में वायुमंडलीय दाब घट जाता है और बाहर का दाब बढ़ जाता है और इसीलिए जब इन दोनों प्लेटों को अलग किया जाता है तो बहुत ज़्यादा बल की आवश्यकता होती है और यूं कहें कि इन दोनों प्लेटों को अलग करना मुश्किल हो जाता है। बच्चों, हम बारिश आने से पहले ऐसी वस्तुओं को अपने घर के आसपास से हटा देते हैं जिनमें गहराई हो, क्योंकि हम जानते हैं यदि उसमें पानी भर जाता है तो उसमें मच्छर हो जाते हैं और मच्छरों से बचने के लिए हम या तो उन गड्ढों को भर देते हैं या फिर ऐसा सामान जैसे कि नारियल का खोपला हो कोई टायर हो या ऐसी कोई गहराई वाली चीज हो, उसको हम अपने घर से साफ सफाई कर देते हैं, बाहर से हटा देते हैं। पर मान लीजिए कोई गड्ढा रह गया, तो हम जानते हैं उस गड्ढे में पानी भर जाएगा और उसी पानी में मच्छर अपने अंडे देंगे और वहां से ढेर सारे मच्छर हो जाते हैं। तो मच्छरों को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, या तो गड्ढों को पाटते हैं, और यदि हम गड्ढों को नहीं पाट पाए और हम देख रहे हैं कि वहाँ मच्छर के अंडे हैं, ढेर सारे मच्छर हैं, तो हम वहाँ पर मिट्टी तेल डाल देते हैं। पहले मैं ये सोचती थी कि मिट्टी तेल मच्छर को मारने का काम करता होगा और इसलिए वहाँ पर मच्छर नहीं होते होंगे, पर ऐसा नहीं है। मिट्टी तेल इस पानी की सतह पर एक परत बना लेता है, क्योंकि ये घुलता नहीं है पानी से, और इसीलिए ये पानी के SURFACE TENSION को कम कर देता है। पानी का बहुत अधिक SURFACE TENSION होने के कारण जो अंडे रहते हैं वो पानी की सतह पर तैरते रहते हैं और इसीलिए उन अंडों में से मच्छर निकल आते हैं। लेकिन जब उसका SURFACE TENSION कम हो जाए, मतलब जब हम मिट्टी तेल डालते हैं तो ऐसा ही होता है, उस कंडीशन में ये अंडे पानी के अंदर डूब जाते हैं और ये अंडे हैच नहीं हो पाते और इसलिए इसमें से मच्छर नहीं निकल पाता। तो मच्छर के मरने का कारण है पृष्ठ तनाव, उस गड्ढे के अंदर पानी में मिट्टी तेल मिलाने से। अब चलिए बच्चों, कुछ ऐसे उदाहरण लेते हैं जिसको आप अपने डेली लाइफ में रेगुलर अनुभव करते हैं। अच्छा ये बताइए, गरम सूप ज्यादा टेस्टी होता है या ठंडा सूप? या गरम चाय ज्यादा अच्छी लगती है या ठंडी चाय? इन दोनों का एक ही आंसर है, गरम तरल हमें अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। कारण है पृष्ठ तनाव का मान ताप के बढ़ाने से कम हो जाता है। बच्चों, हमारे जीभ में टेस्ट बड होते हैं और कोई भी पदार्थ हमारी जीभ में जितना फैलता है, जितना एरिया कवर करता है, उतने सारे टेस्ट बड एक्टिवेट हो जाते हैं और हमें अलग-अलग टेस्ट का अनुभव कराते हैं। अगर द्रव में, किसी भी तरल में जिसको हम यूज कर रहे हैं, खा रहे हैं, उसमें पृष्ठ तनाव हुआ तो वो हमारे जीभ की सतह पर फैलेगा नहीं और इसलिए ज्यादा टेस्ट बड एक्टिवेट नहीं हो पाएंगे, इसलिए हमें वो टेस्टी नहीं लगता है। गर्म करने पर इन तरल का SURFACE TENSION कम हो जाता है और ये हमारी जीभ की सतह पर अच्छी तरह से फैल पाते हैं और टेस्ट बड एक्टिव होने के कारण ये हमें टेस्टी लगते हैं। अच्छा ये बताइए, आप रोज सुबह उठकर ब्रश करने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? टूथपेस्ट। इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है? यदि ये क्वेश्चन आप अलग-अलग लोगों से पूछें तो वो टूथपेस्ट की क्वालिटीज बताते हैं। इसमें लौंग होता है, किसी में नमक है, किसी में तुलसी है। पर टूथपेस्ट चाहे जो भी हो, उससे ब्रश करने का एक ही कारण होता है कि टूथपेस्ट जल के पृष्ठ तनाव को कम कर देता है और इसीलिए जल आपके दांतों के कोने-कोने तक जाता है और सारी गंदगी निकालकर वापस लाता है, जिससे कि आपके दांत साफ हो जाते हैं। बाकी उसमें जो कुछ भी है वो उसका डिफरेंट प्रॉपर्टी है, पर बेसिकली हम यही कहेंगे कि टूथपेस्ट जल के पानी के पृष्ठ तनाव को कम कर देता है। ऐसे ही एक और क्वेश्चन पूछूं, आप अपने कपड़े धोने के लिए साबुन या डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं, क्यों? अब यहाँ पर आप अलग-अलग डिटर्जेंट की क्वालिटीज नहीं बताएंगे, चाहे डिटर्जेंट या साबुन कोई भी हो, जब उसे पानी में मिलाया जाता है तो यह पानी के पृष्ठ तनाव को कम कर देता है और इसीलिए ही पानी आपके कपड़ों के रेशे के कोने-कोने में जाता है और उसके अंदर छुपी मैल को निकालकर वापस लाता है। वैसे जो डिटर्जेंट होते हैं इनमें अणुओं के बीच में सहसंजक बल कार्य करता है और जब ये मैल के साथ मिलता है तो इन्हीं अणुओं का मैल के अणुओं के साथ भी आकर्षण बल लगता है, यानी कि असंजक बल कार्य करता है और इस स्थिति में इस असंजक बल का मान सहसंजक बल की तुलना में अधिक होता है। इसलिए ये डिटर्जेंट के अणु या साबुन के अणु मैल के अणु के साथ चिपक जाते हैं और इसे कपड़ों के रेशों से खींचकर बाहर लाते हैं और इसीलिए आपके कपड़े साफ हो जाते हैं। मान लीजिए आप खेलते-खेलते गिर गए, आपको चोट लग गई। सबसे पहले आप अपने घर में आते हैं तो क्या करते हैं? उस चोट को धोते हैं, पर हम साधारण पानी की तुलना में उसमें डेटॉल मिलाकर धोते हैं। अब ऐसा क्यों किया जाता है? डेटॉल एंटीसेप्टिक तो है ही, वो उसका डिफरेंट गुण है, लेकिन डेटॉल को जब पानी में मिलाया जाता है तो वो पानी का SURFACE TENSION कम कर देता है और इसी कारण ही पानी आपके घाव में अच्छे से फैलता है और आपके घाव की गंदगी को साफ करता है। ऐसे ही बच्चों, हम पोछा लगाने के लिए साधारण पानी की अपेक्षा फिनाइल का इस्तेमाल करते हैं। अब वो क्यों? अब इस प्रकार का क्वेश्चन जब एग्जाम में आता है, दो नंबर का इसे एक्सप्लेन करने को कहा जाता है, तो जनरली बच्चे इसमें पूरा बायोलॉजी या केमिस्ट्री डाल देते हैं, फिनाइल का पूरा केमिकल रिएक्शन, उसका गुण, या फिर बायोलॉजिकली उसको एक्सप्लेन करते हैं कि ये कीटनाशक होता है, मक्खी मच्छर को भगाता है। वो कारण हमको नहीं लिखना है। यहाँ पर इस आंसर को हमको फिजिक्स के दृष्टिकोण से देखना है तो फिनाइल को जब पानी में मिक्स किया जाता है तो यह पानी का SURFACE TENSION रिड्यूस कर देता है, घटा देता है और इसी कारण पानी सरफेस पर, सतह पर अच्छी तरह से फैलता है और कोने-कोने से जो धूल के कण है, गंदगी, उसको खींच कर लाता है और फर्श को साफ कर देता है। तो इस प्रकार बच्चों, हमारे दैनिक जीवन में हमारे आसपास ही ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल हैं जो SURFACE TENSION से जुड़े हुए हैं और इस प्रकार का एग्जाम्पल यदि आप देखते हैं तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ उस टॉपिक पर चर्चा करिए।